तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी क्लास 11th Chemistry के अंदर जितने भी यूनिट्स हैं उन सभी के मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो बोर्ड में आएंगे, जो आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक हमारा whatsapp group और हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से आप हमारा whatsapp group और हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं इस वीडियो को।
स्टूडेंट, सबसे पहले हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर वन की, जिसका नाम है some basic concepts of chemistry. यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सबसे पहले आपको करना है मोल कंसेप्ट, और आपने करना है मोलरिटी यहाँ से, और आपने करना है लिमिटिंग रिएजेंट, और आपने करना है एम्पेरिकल फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला, और लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन में जितने भी लॉज हैं वो सारे के सारे आपने पढ़ने हैं, जैसे कि law of conservation of mass, constant proportion वगैरह, सारे के सारे लॉ आपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने हैं।
ये
अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर टू की, जिसका नाम है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ से करना है बोहर्स मॉडल, और आपने करना है डी ब्रॉगली रिलेशनशिप, और आपने करना है हाइसेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, और आपने करना है क्वांटम नंबर्स, जितने भी क्वांटम नंबर्स हैं वो सारे आपने करने हैं। उसके बाद आपने करना है Aufbau principle, Pauli's exclusion principle, Hund's rule, और आपने कॉन्फ़िगरेशन करनी है क्रोमियम और कॉपर की और उनकी आयनिक प्रॉपर्टीज़ भी, और आपने करना है ऑर्बिटल का कॉन्सेप्ट आपने करना है। तो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर से अगर न्यूमेरिकल्स बनेंगे तो वो डी ब्रॉगली पे बन सकते हैं, रेडबर्ग एनर्जी पे बन सकते हैं, या हाइसेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पे बन सकते हैं। अगले यूनिट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो इस वीडियो को जल्दी से आप लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं आपके यूनिट नंबर थ्री की, जिसका नाम है क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ से करना है periodic trends in properties of elements, उसके बाद आपने करना है periodicity of atomic radius in a group and in the period, और आपने करना है electron gain enthalpy, electronegativity, isoelectronic species, ionization enthalpy. ये सारे क्वेश्चंस आपने करने हैं इस चैप्टर से। उसके बाद हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर फोर की, जिसका नाम है chemical bonding and molecular structure. यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ से करना है hybridization, VSEPR theory, molecular orbital theory, dipole moment, hydrogen bond और बॉन्ड एंगल। नाम है स्टेट्स ऑफ मैटर। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law, Avogadro's law, इन सभी की आपने एप्लीकेशंस भी करनी है। उसके बाद आपने करना है यहाँ से क्रिटिकल टेम्परेचर, उसके बाद आपने करना है numerical on ideal gas equation, और आपने यहाँ से करना है surface tension, viscosity, ideal and real gas, ये क्या है, मतलब कि what are ideal and real gases, what are the reasons for the deviation of real gases from ideal behaviour. तो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर सिक्स की, जिसका नाम है केमिकल थर्मोडायनामिक्स। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है लॉज ऑफ थर्मोडायनामिक्स, उसके बाद आपने करना है इंटेंसिव एंड एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़, उसके बाद आपने करना है Hess law and its application, उसके बाद आपने करना है एंट्रोपी, उसके बाद आपने करना है गिब्स फ्री एनर्जी, उसके बाद आपने करना है स्पॉन्टेनिटी।
उसके बाद स्टूडेंट्स अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर सेवन की, जिसका नाम है इक्विलिब्रियम। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है Le Chatelier's principle and its application. उसके बाद आपने करना है कंसेप्ट ऑफ पीएच, उसके बाद आपने करना है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, उसके बाद आपने करना है common ion effect and its applications. और यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है Henry law, law of mass action, acid basis का कंसेप्ट और बफर सोल्यूशन। तो ये तो स्टूडेंट्स अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है रिडॉक्स रिएक्शन। यह जो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है ऑक्सीडेशन नंबर, और आपने करना है बैलेंसिंग रिडॉक्स रिएक्शन, कैसे बैलेंस करते हैं। उसके बाद आपने करना है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स, और आपने करना है डिस्प्रोपोर्शनल रिएक्शन
की जिसका नाम है हाइड्रोजन। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है वाटर एंड हाइड्रोजन पेरोक्साइड, इनकी आपने प्रेपरेशन भी करनी है, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी करनी है और स्ट्रक्चर भी करना है। अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर टेन की, जिसका नाम है एस ब्लॉक एलिमेंट्स। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है डायगोनल रिलेशनशिप, उसके बाद आपने करना है N A O H, N A two C O three, C A C O two, C A O H two और पी ओ पी, इन सभी की आपने प्रेपरेशन भी करनी है, केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी करनी है।
और
उसके बाद आपने इस लेसन से करना है anomalous behaviour of lithium, beryllium, boron and carbon, ठीक है, इन सभी का आपने एनोमलस बिहेवियर बताना है। उसके बाद स्टूडेंट्स हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर 11 की, जिसका नाम है पी ब्लॉक। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है allotropes of carbon and phosphorus और इनका आपने स्ट्रक्चर भी करना है। उसके बाद आपने यहाँ से करना है बोरैक्स, अमोनिया, नाइट्रिक एसिड, इन सभी की आपने प्रिपरेशन करनी है और आपने और आपने सिलिकेट्स भी करने हैं और आपने एनामोलस प्रॉपर्टीज़ करनी है नाइट्रोजन की, बोरॉन की और कार्बन की। और स्टूडेंट्स आपने प्रॉपर्टीज़ और स्ट्रक्चर करना है बोरिक एसिड का और बोरेक्स।
ट्वेल्व है। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है रेजोनेंस इफेक्ट, उसके बाद आपने करना है हाइपर कंजुगेशन, और आपने करना है फ्री रेडिकल्स, और आपने करना है कार्बेनियंस और कार्बोकेशन, और आपने करना है इंडक्टिव इफेक्ट, और आपने करना है आइसोमेरिज्म। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर थर्टीन की, जिसका नाम है हाइड्रोकार्बन्स। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है preparation of alkenes and addition reaction of alkenes, जिसमें सेटज़ेफ्स रूल है, ब्रिज रिडक्शन है, कोल्ब्स इलेक्ट्रोलिसिस है, मार्कोवनिकोव्स रूल है, पेरोक्साइड इफेक्ट है और ओजोनोलिसिस है, ये सभी आपने करना है इसमें। उसके बाद आपने करना है addition and oxidation reactions of alkynes and their acidic nature. उसके बाद आपने करना है एरोमेटिसिटी और हकल्स रूल, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स आपने करना है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ऑफ बेंजीन, जिसमें आपने पढ़ना है एल्काइलेशन, एसिलेशन, नाइट्रेशन और सल्फोनेशन। उसके बाद आपने करना है डेस्टिलेशन और क्रोमेटोग्राफी भी। उसके बाद स्टूडेंट्स हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर 14 की, जिसका नाम है इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री। यहाँ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से करना है पोल्यूशन। जितने भी पोल्यूशंस आपको उस चैप्टर में हैं वो सारे के सारे आपने पढ़ने हैं, और आपने पढ़ना है यहाँ से ओजोन लेयर डिप्लीशन, और आपने पढ़ना है ग्रीन हाउस इफेक्ट, और आपने पढ़ना है एसिड रेन।